नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका मेरे चैनल comics life में। शुरू करते हैं manoj comics की एक और मज़ेदार कॉमिक्स, MAUT KA BADLA
Part 2.
सुनो राजकुमारी अपूर्वा, पूर्व जन्म में तुम एक बंजारन थी। तुम्हारा नाम रूपा था। अपने नाम के अनुरूप ही तुम अद्वितीय सुंदरी थी। तुम्हारी टोली में लखिया नाम का एक युवा बंजारा था। तुम दोनों एक दूसरे से बहुत प्रेम करते थे। बंजारों की उस टोली में पचास युवक ऐसे थे जो तुम्हारे रूप पर मोहित थे और तुमसे विवाह करना चाहते थे। जब तुम और लखिया एक दूसरे से मिलते थे तो उन युवकों के सीने पर सांप सा लोट जाया करता था। वे युवक मौका मिलते ही अलग-अलग समय पर तेरे समक्ष अपने प्रणय का निवेदन करते थे, पर लखिया के कारण तुम उनके निवेदन को ठुकरा दिया करती थी। इस बात से खींचकर एक दिन बंजारा टोली के उन पचास युवकों ने मिलकर लखिया की हत्या कर दी। ओह, फिर रूपा का क्या हुआ ऋषिवर? उसका क्या होना था राजकुमारी, अपने प्रेमी के शव को देख वह पागल हो गई। उसने लखिया के साथ जीने मरने की कसम खाई थी, सो उसने अपने पेट में छुरा घोंपकर आत्महत्या कर ली। ओह, लखिया और रूपा का तो बहुत बुरा अंत हुआ ऋषिवर। राजकुमारी अपूर्वा, रूपा ने मरकर तुम्हारे रूप में राजा कौशलेंद्र के यहाँ जन्म लिया, जबकि लखिया ने मरकर चौगानपुर राज्य से सात समंदर पार स्थित कमलपुर राज्य में जन्म लिया। राजकुमारी, उस जन्म में तो तुम दोनों का मिलन न हो सका, लेकिन इस जन्म में तुम दोनों का मिलन अवश्य होगा। ऐसा ऋषिवर, लेकिन मैं उसे पहचानूंगी कैसे? देखो राजकुमारी, अब जो कुछ भी मैं तुम्हें बताने जा रहा हूँ उसे ध्यान से सुनो। पूर्व जन्म में रूपा के मरने के पश्चात कबीले के वे पचास युवक जिन्होंने लखिया को जान से मारा था, स्वयं भी मौत के शिकार हो गए थे। एक दिन वे सब नाव में बैठकर नदी में मछलियां पकड़ने गए थे। जब उनकी नावें नदी के बीच में पहुंची तो अचानक नदी में तूफान उठ खड़ा हुआ, जिसमें उन सबकी नावें डूब गई और उन सबकी वहीं पर जल समाधि बन गई। यह तो बहुत अच्छा हुआ ऋषिवर, जो जैसा करता है वह वैसा ही भरता है। राजकुमारी अपूर्वा, कबीले के वे पचास युवक इस जन्म में भी तुम्हारे पास तुमसे विवाह करने की इच्छा लेकर आएंगे। तब तुम्हें उन पचासों युवकों को मौत के घाट उतरवाकर रूपा बंजारन व लखिया बंजारे की मौत का बदला लेना होगा, अन्यथा इस जन्म में भी तुम्हारा मिलन असंभव है। ऋषिवर, यदि आपका कथन सत्य है तो मैं रूपा और लखिया के हत्यारों से अवश्य बदला लूंगी। तो जाओ राजकुमारी, जब तुम अपने विवाह के पचास प्रत्याशियों को मौत के घाट उतरवा दोगी, तब एक दिन वह युवक सात समंदर पार कर कमलपुर से स्वयं चलकर तुम्हारे पास आएगा, जो पूर्व जन्म में तुम्हारा प्रेमी यानी लखिया बंजारा था।
ऋषिवर, मैं उस दिन की प्रतीक्षा करूंगी। जगदम्बा को इतनी बात बताने के पश्चात अपूर्वा ने उससे कहा, जगदम्बा, उस दिन मीरबंसी लौटने के पश्चात ही मैंने यह घोषणा करवा दी थी कि जो कोई भी युवक मेरे समक्ष अपनी योग्यता सिद्ध कर देगा, मैं उसी के साथ विवाह करूंगी, और जो कोई भी मेरे सामने अपनी योग्यता सिद्ध करने में असफल होगा उसे मैं मौत के घाट उतरवा दूंगी। मेरी इस घोषणा को सुन अब तक मेरे पास उनचास युवक आ चुके हैं जो मुझसे विवाह करना चाहते थे। उन्होंने अलग-अलग क्षेत्रों में अपनी-अपनी योग्यता मेरे सामने प्रकट की। निश्चय ही वे सब अपने-अपने क्षेत्रों में अद्भुत योग्यता रखते थे, पर मुझे तो उन पचास युवकों से बदला लेना था जिन्होंने पूर्व जन्म में लखिया की हत्या की थी। इसलिए मैंने अपने पास आए उन उनचास युवकों की योग्यताओं को अस्वीकार करते हुए मौत की घाट उतरवा दिया। अब मुझे उस दिन की प्रतीक्षा है जब मेरे पास विवाह का प्रस्ताव लाने वाले पचासवें प्रत्याशी की मृत्यु के बाद सात समंदर पार कमलपुर राज्य का निवासी वह युवक आएगा जो पूर्व जन्म में लखिया बंजारा था। जगदम्बा, तब मैं उस युवक से विवाह करूंगी। यही मेरे पूर्व जन्म का वह रहस्य है जगदम्बा, जिसके विषय में तू जानना चाहती थी। अपूर्वा के पूर्व जन्म की कहानी सुन जगदम्बा दुख से विह्वल हो उठी। राजकुमारी जी, निश्चय ही आपके पूर्व जन्म की कथा बहुत दुखद है। मैं ईश्वर से इसी बात की कामना चाहती हूँ कि वह इस जन्म में आपका उस युवक से मिलन अवश्य कराए। अगले दिन जब जगदम्बा भोजन का थाल ले मंदिर में प्रसन्नजीत के पास पहुंची। बहन, क्या तुम्हें अपने कार्य में कुछ सफलता मिली? सफलता क्यों नहीं मिलती भैया? यह कह वह प्रसन्नजीत को अपूर्वा की वह कहानी सुनाने लगी जो कल रात अपूर्वा ने उसे सुनाई थी। प्रसन्नजीत को सारी बात बताने के पश्चात, भैया, राजकुमारी अपूर्वा के विवाह न करने का यही कारण है। उनका कहना है कि वह कमलपुर के उस युवक के साथ ही विवाह करेगी जो पूर्व जन्म में लखिया बंजारा था। ओह, तो राजकुमारी अपूर्वा के विवाह न करने का यह कारण है। भैया, मैंने आपको राजकुमारी अपूर्वा के पूर्व जन्म का रहस्य बता दिया है। अब आपको मेरे द्वारा लाया यह भोजन करना ही होगा। हाँ हाँ, लाओ, मुझे बहुत जोर से भूख भी लगी है। भोजन के पश्चात, अच्छा भैया, अब मैं चलती हूँ। जगदम्बा के जाने के पश्चात वह सोचने लगा, राजकुमारी अपूर्वा के पूर्व जन्म के रहस्य के बारे में जानकर तो एक नई समस्या उठ खड़ी हुई है। इन परिस्थितियों में तो राजकुमारी अपूर्वा से विवाह करना अत्यंत ही कठिन है। इस अवस्था में मुझे क्या करना चाहिए? बहुत देर सोचने के पश्चात वह एक निष्कर्ष पर पहुंचा।
उलझन की इस घड़ी में मुझे पिताजी महाराज के गुरु कपिल ऋषि के पास हरित वन में जाना चाहिए। वे अवश्य ही मुझे कोई राह दिखाएंगे। यह सोच प्रसन्नजीत वापस अतिथि गृह पहुंचा और वस्त्र बदलकर हरित वन की ओर रवाना हो गया। दूसरी ओर राजकुमार प्रसन्नजीत से मिलना चाहिए, पता तो चले कि वह कर क्या रहा है। वह उसी समय अतिथि गृह की ओर चल दिया। अतिथि गृह पहुंचकर उसे पता चला कि प्रसन्नजीत दोपहर से ही बिना किसी को कुछ बताए कहीं गया हुआ है। लगता है प्रसन्नजीत हार मानकर भाग गया है। मैं तो समझ रहा था कि वह राजकुमारी अपूर्वा से विवाह करने में सफल हो जाएगा। निराश था वह वापस महल लौट गया। इधर मीर वन में जयकाल तांत्रिक अपने पुत्र महाकाल से कह रहा था, बेटा तू उनचास मनुष्यों के खून से स्नान कर चुका है, बस एक मनुष्य के खून में तेरा स्नान करना और बाकी है। तब तो काली माँ की कृपा से सुदर्शन व सजीले युवक में परिवर्तित हो जाएगा। पिताजी, मेरे मन में अपना वह बदला हुआ रूप देखने की बहुत ललक है। इधर तीन दिन के सफर के पश्चात प्रसन्नजीत कपिल ऋषि के आश्रम में पहुंचा। यह क्या राजकुमार प्रसन्नजीत, तुम यहाँ कैसे? तुम तो चौगानपुर की राजकुमारी अपूर्वा से विवाह करने गए थे। गुरुदेव, आप तो अंतर्यामी हैं, सब कुछ जानते हैं, फिर भी आप मुझसे यह सब कह रहे हैं। यह सुन कपिल ऋषि मुस्कुरा उठे। राजकुमार, इस प्रकार निराश न हो। राजकुमारी अपूर्वा का विवाह केवल तुम्हारे ही साथ होगा। गुरुदेव, यह कैसे संभव है? राजकुमारी अपूर्वा तो अपने पूर्व जन्म के साथी के साथ विवाह करेगी। उसके पूर्व जन्म का वह साथी इस समय सात समंदर पार कमलपुर राज्य में रह रहा है। राजकुमार, राजकुमारी अपूर्वा के पूर्व जन्म का किस्सा झूठा है। पूर्व जन्म में न तो कोई रूपा बंजारन थी और न ही कोई लखिया बंजारा था और न ही कबीले के वे पचास युवक ही थे जो रूपा बंजारन के साथ विवाह करने को इच्छुक थे। यह आप क्या कह रहे हैं गुरुदेव? राजकुमारी अपूर्वा को उसके पूर्व जन्म के बारे में एक ऋषि ने बताया था। वह सब झूठ था, छलावा था। वह ऋषि भी झूठा था। क्या? हाँ राजकुमार, वह ऋषि कोई ऋषि न होकर जयकाल तांत्रिक था। वह ऋषि का रूप धरकर वन में राजकुमारी अपूर्वा को मिला था। जयकाल तांत्रिक, उसका इस प्रकरण से क्या संबंध है? कौन है वह? राजकुमार, मैं तुम्हें सारी बात प्रारंभ से बताता हूँ, सुनो। राजकुमारी अपूर्वा को वन में आखेट करने का बहुत शौक है। एक दिन वह अकेली मीर वन में आखेट करने गई थी। वहां उसकी भेंट जयकाल तांत्रिक के बदसूरत व काने पुत्र महाकाल से हुई। कौन हो तुम? मैं महाकाल हूँ। यह युवती तो अनुपम सुंदरी है, काश मेरे साथ इसका विवाह हो जाए। इसके सामने प्रणय निवेदन करके देखना चाहिए। यह सोच उसने राजकुमारी अपूर्वा से कहा, सुंदरी, तुम्हारे रूप ने मुझ पर जादू कर दिया है, क्या तुम मेरे साथ विवाह करोगी?
बदसूरत आदमी, तेरा दिमाग तो ठीक है, क्या चौगानपुर की राजकुमारी के लिए सुयोग्य वर का अकाल पड़ गया है? राजकुमारी, मैं बेशक बदसूरत सही, पर मैं तांत्रिक सम्राट जयकाल का बेटा हूँ। मेरे पिता के पास इतनी तांत्रिक शक्तियां हैं कि उन शक्तियों के द्वारा मैं दुनिया की सारी खुशियां तुम्हारे कदमों में बिछा दूंगा। महाकाल, यदि तेरे तांत्रिक पिता के पास इतनी ही शक्तियां हैं तो जा, जाकर पहले उन तांत्रिक शक्तियों के द्वारा अपनी सूरत ठीक कर, फिर मुझसे विवाह करने के सपने देखना। यह कह अपूर्वा ने अपने घोड़े को ऐड़ लगाई। सरपट दौड़ता हुआ घोड़ा शीघ्र ही महाकाल की दृष्टि से ओझल हो गया। अपूर्वा की बात सुन महाकाल सब सा खड़ा रह गया। राजकुमारी अपूर्वा मेरे पिताजी की तांत्रिक शक्तियों को चुनौती दे गई है। अब जैसे भी हो, मुझे अपने पिता की तांत्रिक शक्तियों के द्वारा अपने बदसूरत रूप को बदलना ही होगा। महाकाल उसी समय अपने पिता तांत्रिक जयकाल के पास पहुंचा और उसे अपने और राजकुमारी अपूर्वा के बीच हुए वार्तालाप के बारे में बताया। सारी बात जानकर तांत्रिक जयकाल का चेहरा क्रोध से लाल हो उठा। चौगानपुर की राजकुमारी की इतनी मजाल, उसने मेरी तांत्रिक शक्तियों को ललकारा है। अब मैं उसे तांत्रिक शक्ति का कमाल दिखाकर ही रहूंगा। राजकुमार तांत्रिक जयकाल उसी दिन से अपने बदसूरत पुत्र महाकाल का कायाकल्प करने के कार्य में जुट गया। इस कार्य के लिए उसे पचास बार अपने पुत्र को मां काली की मूर्ति के समक्ष उन मनुष्यों के रक्त से स्नान करवाना था, जिन्हें किसी राजकुमारी के आदेश पर मृत्युदंड दिया गया हो। इस कार्य को पूरा करने के लिए वह ऋषि का रूप धरकर वन में राजकुमारी अपूर्वा से मिला और उसे उसके पूर्व जन्म की मनगढ़ंत कहानी गढ़कर सुनाई। राजकुमारी अपूर्वा को उसकी कहानी पर विश्वास आ गया, इसलिए उसने अपने विवाह की यह विचित्र शर्त रखी। उसकी विचित्र शर्त को पूरा करने के चक्कर में अब तक उनचास युवक अपने प्राण गंवा चुके हैं और उनचास बार ही तांत्रिक जयकाल उन अभागे युवकों के रक्त से अपने पुत्र को स्नान करवा चुका है। ओह, इसका मतलब जयकाल तांत्रिक की तांत्रिक क्रिया पूरी होने में अब केवल एक मनुष्य के रक्त की आवश्यकता है। उसके बाद क्या होगा गुरुदेव? उसके बाद उसका बदसूरत बेटा महाकाल एक दिव्य पुरुष के रूप में परिवर्तित हो जाएगा। तब उसके रूप पर मोहित हो राजकुमारी अपूर्वा उससे विवाह करने को तैयार हो जाएगी। इसका मतलब तो यह हुआ कि राजकुमारी अपूर्वा के स्थान पर मेरे मित्र पन्नामल की हत्या का दोषी तांत्रिक जयकाल है।
राजकुमारी अपूर्वा ने तो उसके द्वारा सुनाई गई पूर्व जन्म की झूठी कहानी पर विश्वास करके ही यह सब किया है। कुछ सोच वह कपिल ऋषि से बोला, गुरुदेव, क्या कोई ऐसा उपाय नहीं है जिसको करने पर तांत्रिक जयकाल के इस क्रूरतापूर्ण कृत्य को रोका जा सके और राजकुमारी अपूर्वा को पूर्व जन्म की झूठी कहानी के घेरे में से बाहर निकाला जा सके? राजकुमार, मैं अभी अपनी शक्ति से एक ऐसे मायावी युवक की उत्पत्ति करता हूँ जो राजकुमारी अपूर्वा का पचासवां शिकार होगा। मायावी युवक की उत्पत्ति आप किस प्रयोजन के लिए करने जा रहे हैं गुरुदेव? प्रसन्नजीत, यह मायावी युवक ही राजकुमारी अपूर्वा का आखिरी शिकार होगा। कपिल ऋषि विस्तार से सारी बात प्रसन्नजीत को बताने लगे। कपिल ऋषि की सारी बात सुन प्रसन्नजीत कह उठा, गुरुदेव, यदि ऐसा हुआ जैसा अभी अभी आपने मुझे बताया है तो महाकाल तांत्रिक की पराजय निश्चित है। आप शीघ्र ही मायावी युवक की उत्पत्ति कीजिए। तब कपिल ऋषि ने आंखें बंद कर मन ही मन कुछ मंत्र पढ़े। तत्पश्चात, मेरे मानस पुत्र शीघ्र प्रकट हो। अगले ही पल एक अत्यंत बलिष्ठ मायावी युवक कपिल ऋषि के सामने प्रकट हुआ। आज्ञा दीजिए ऋषिवर। मेरे मानस पुत्र, तुम इसी समय चौगानपुर की राजकुमारी अपूर्वा के पास जाकर उसके सामने अपनी शक्ति का झूठा प्रदर्शन करो। इस झूठे शक्ति प्रदर्शन से रुष्ट हो राजकुमारी अपूर्वा तुम्हें मौत के घाट उतारने का आदेश देगी। मरने के पश्चात तुम सीधे गंगा नदी के पवित्र जल में स्नान करके मेरे पास लौट आना। जो आज्ञा ऋषिवर। वह मायावी युवक आकाश में उड़ गया। शीघ्र ही वह चौगानपुर में राजकुमारी अपूर्वा के सामने जा पहुंचा। राजकुमारी अपूर्वा, मैं तुम्हारे साथ विवाह करना चाहता हूँ। इसके लिए तुम्हें पहले हमारे सामने अपनी योग्यता सिद्ध करनी होगी। अगर तुम अपनी योग्यता सिद्ध करने में सफल हो सके तो ही मुझसे विवाह कर सकोगे। तो सुनो राजकुमारी जी, मैं इतना बलवान हूँ कि इस पृथ्वी पर दूर दूर तक मेरा कोई मुकाबला नहीं कर सकता है। ऐसा बहुत गर्व है तुम्हें अपने बलवान होने पर। कोई बात नहीं है, मैं अभी तुम्हारी ताकत की परीक्षा लेती हूँ। यह कह अपूर्वा कुछ सोचने लगी। कुछ सोचने के पश्चात, युवक, हमारे पास लोहे की एक ऐसी मोटी चादर है जिसके सतह पर नुकीली कीलें लगी हुई हैं। तुम्हें नुकीली कीलों की ओर से अपने दोनों हाथों पर उस लोहे की चादर को उठाना है। यदि तुम लोहे की चादर को उठाने में असफल हो गए तो तुम अयोग्य घोषित कर दिए जाओगे। यदि तुम ऐसा कर सके तो विजयी घोषित किए जाओगे। अयोग्य घोषित होने की अवस्था में तुम्हें मौत को गले लगाना होगा। मुझे मंजूर है। तब राजकुमारी अपूर्वा मायावी युवक को उस स्थान पर ले आई जहां पर नुकीली कीलों से जड़ी लोहे की मोटी चादर रखी हुई थी।
इसी चादर को तुम्हें ऊपर उठाना है युवक। मायावी युवक ने नीचे झुककर उस लोहे की चादर को ऊपर उठाना प्रारंभ किया। जैसे ही उसने कीलों से जड़ी लोहे की चादर को थोड़ा सा ऊपर उठाया, आह! पीड़ा से कराते हुए मायावी युवक ने अपने हाथ वापस खींच लिए। हा हा हा, अभिमानी युवक, बस इतना ही बल है तुझमें। इसी बल पर तू अपनी वीरता का दम भरता है। फिर अपूर्वा ने सैनिकों को आदेश दिया, सैनिकों, यह युवक परीक्षा में अनुत्तीर्ण हो गया है, इसलिए इसे इसी समय मीर वन में ले जाकर इसका वध कर दो। ओह, बेचारा यह युवक भी अपनी जान से गया। अपूर्वा न जाने कब तक यह खूनी खेल खेलेगी। मीर वन में मायावी युवक को ले जाकर सैनिकों ने उसका वध कर दिया। आह! मायावी युवक के शव को वहीं डाल सैनिक चौगानपुर वापस लौट गए। सैनिकों के जाते ही जयकाल तांत्रिक अट्टहास करता हुआ वहां प्रकट हुआ। हा हा हा, आज पचासवें मनुष्य का रक्त भी मुझे मिलने जा रहा है। अब महाकाल को रूपवान बनने से कोई भी नहीं रोक सकता है। उसने झुककर मृत पड़े मायावी युवक के घाव से बहते खून से अपना खाली पात्र भरा और खुशी से उछलता हुआ वहां से चल दिया। इधर हरित वन में कपिल ऋषि प्रसन्नजीत से कह रहे थे, राजकुमार, मायावी युवक मारा जा चुका है। उसका रक्त लेकर जयकाल अपनी गुफा की ओर जा रहा है। आगे क्या होने वाला है गुरुदेव? गुफा में जाकर तांत्रिक जयकाल मायावी युवक के मायावी रक्त से महाकाल को स्नान कराएगा। तब वह महाकाल के कायाकल्प के लिए मां काली का आवाहन करेगा। जयकाल तो यही समझ रहा है कि आज वह पचासवें मनुष्य के रक्त से अपने पुत्र को स्नान करवाएगा, जबकि स्थिति दूसरी है। मायावी युवक का मायावी रक्त मानव के खून के बराबर नहीं होता, इसलिए जयकाल के बार बार आवाहन करने पर भी मां काली उसके समक्ष प्रकट नहीं होगी, जिससे खींचकर जयकाल तांत्रिक मां काली को अपशब्द कहेगा। तब क्रुद्ध होकर मां काली प्रकट होगी और अपने क्रोध की ज्वाला में तांत्रिक जयकाल व महाकाल को जलाकर भस्म कर देगी। ओह, तब तो सारा किस्सा ही खत्म हो जाएगा गुरुदेव। इधर गुफा में जयकाल ने स्वयं अपने हाथों से महाकाल को मायावी युवक के रक्त से स्नान करवाया। हा हा हा। रक्त स्नान के पश्चात उसने मां काली का आवाहन किया। हे मां काली, मेरे बेटे का कायाकल्प करके मुझ पर कृपा करो। उसके आवाहन करने पर मां काली प्रकट नहीं हुई। यह देख जयकाल तांत्रिक चौंका। यह क्या, तांत्रिक क्रिया संपन्न करने पर भी मां काली महाकाल का कायाकल्प करने के लिए प्रकट नहीं हुई है। क्या कारण हो सकता है? मुझे पुनः मां काली का आवाहन करना चाहिए। यह सोच उसने पुनः मां काली का आवाहन किया, लेकिन इस बार भी मां काली प्रकट नहीं हुई।
अब तो यह पूरी तरह झल्ला उठा। वो अपने क्रोध पर काबू न रख वह चिल्ला उठा, माँ काली, लगता है तू बहरी हो गई है, जो मेरे बार बार आवाहन करने पर भी प्रकट नहीं हो रही है। अरे तू जागती क्यों नहीं है? जाग, वरना मैं तेरी प्रतिमा के टुकड़े टुकड़े कर दूंगा। उसका इतना ही कहना था कि अगले ही पल प्रतिमा टूटकर टुकड़े टुकड़े हो गई। ओह! तब उस स्थान पर साक्षात महाकाली प्रकट हुई। पापी जयकाल, एक तो तूने अपनी तांत्रिक क्रिया पूरी नहीं की, ऊपर से मुझे अपशब्द कह रहा है। ऐसा करके तूने मेरा क्रोध जगा दिया है, जो अब तेरे विनाश के बाद ही शांत होगा। माँ, यह आप क्या कह रही हैं? मैंने तो तांत्रिक क्रिया विधि पूर्वक पूरी की है। महाकाल को पूरे पचास बार आपकी प्रतिमा के सामने रक्त स्नान करवाया है। पचास बार नहीं मूर्ख, केवल उनचास बार। पचासवीं बार जिसके रक्त से तूने अपने पुत्र को स्नान करवाया है, वह रक्त किसी इंसान का न होकर किसी मायावी युवक का रक्त था, इसलिए तेरी तांत्रिक क्रिया पूरी नहीं हुई। ओह जयकाल, तूने तांत्रिक क्रिया पूरी किए बिना मुझे बुलाना चाहा था, अब उसका फल तुझे भुगतना ही होगा। नहीं माँ, ऐसा ना करो, मुझे क्षमा कर दो, अपना रौद्र रूप शांत करो माँ। मेरा रौद्र रूप अब तेरे और तेरे पुत्र के विनाश के बाद ही शांत होगा जयकाल। अगले ही पल, आह, ओह, हाय! पलक झपकते ही जयकाल और महाकाल माँ काली के क्रोध की ज्वाला में जलकर भस्म हो गए। तब महाकाली अदृश्य हो गई। इधर कपिल ऋषि प्रसन्नजीत से कह रहे थे, राजकुमार, जयकाल और महाकाल को अपनी करनी का फल मिल गया है। वे दोनों माँ काली के क्रोध की ज्वाला में जलकर भस्म हो गए हैं। ओह, यह सब आपके कारण ही संभव हो सका है गुरुदेव। राजकुमार, जयकाल और महाकाल का विनाश तो हो गया है। अब तुम्हें चौगानपुर जाकर राजकुमारी अपूर्वा से विवाह करना है। लेकिन गुरुदेव, तांत्रिक जयकाल द्वारा सुनाई झूठी कहानी के अनुसार राजकुमारी अपूर्वा पचास युवकों को मृत्यु दंड देने के पश्चात अब कमलपुर में रहने वाले उस युवक के आने की प्रतीक्षा कर रही होगी, जो पूर्व जन्म में उसका साथी लखिया बंजारा था। वह तो उससे ही विवाह करना चाहेगी। ऐसी अवस्था में भला वह मुझसे विवाह क्यों करेगी? यह तुमने बहुत अच्छा प्रश्न पूछा है राजकुमार। निश्चय ही राजकुमारी अपूर्वा इन दिनों कमलपुर के उस युवक के चौगानपुर आने की प्रतीक्षा कर रही है, जिसके विषय में उसे तांत्रिक जयकाल ने बताया था। अपूर्वा के दिमाग पर इन दिनों पूरी तरह वही युवक छाया हुआ है, इसलिए तुम्हें कमलपुर के उस युवक के रूप में ही राजकुमारी अपूर्वा के पास जाना होगा। यह आप क्या कह रहे हैं गुरुदेव? मैं कमलपुर के उस युवक के छद्म वेश में राजकुमारी अपूर्वा के पास जाऊं?
तुम्हारे ऐसा करने पर ही राजकुमारी अपूर्वा तुमसे विवाह करने को राजी होगी। हाँ, विवाह हो जाने पर तुम अपूर्वा को सच बात बता सकते हो। ठीक है गुरुदेव, मैं आपके आदेश का ही पालन करूंगा। तो जाओ राजकुमार, इसी समय चौगानपुर की ओर रवाना हो जाओ। तब कपिल ऋषि को प्रणाम कर प्रसन्नजीत उसी समय चौगानपुर की ओर रवाना हो गया। चौगानपुर पहुंचकर वह राजा कौशलेंद्र से मिला। उसे देखते ही राजा कौशलेंद्र की भ्रकुटी चढ़ गई। तुम तुम तो पराजय स्वीकार कर हमसे मिले बिना ही चौगानपुर से चले गए थे प्रसन्नजीत, अब वापस क्यों आए हो? राजन, मैं आपको दिया वचन पूरा करने आया हूँ। आप मेरे और राजकुमारी अपूर्वा के विवाह की तैयारियां कीजिए। यह क्या कह रहे हो? अपूर्वा से विवाह करने के लिए तो तुम्हें पहले उसके द्वारा ली गई परीक्षा को उत्तीर्ण करना होगा राजकुमार। महाराज, अब मुझ पर उसका यह नियम लागू नहीं होगा। बस आप मुझे केवल एक बार एकांत में राजकुमारी अपूर्वा से मिलने की अनुमति दे दीजिए। यह सुन कौशलेंद्र सोच में पड़ गया। कुछ देर सोचने के पश्चात, ठीक है राजकुमार, तुम राजकुमारी अपूर्वा से मिल सकते हो। तब प्रसन्नजीत एकांत में राजकुमारी अपूर्वा से मिला। कौन हो तुम और मुझसे एकांत में क्यों मिलना चाहते थे? राजकुमारी अपूर्वा अपने पूर्व जन्म के साथी को भूल गई क्या? पूर्व जन्म में मैं तुम्हारा साथी लखिया बंजारा था और इस समय मैं कमलपुर से केवल तुमसे ही मिलने आया हूँ। तुम कमलपुर से आए हो? हाँ राजकुमारी, मैं सात समंदर पार करके जान जोखिम में डालकर तुम्हारे पास आया हूँ। ओह, तुमसे मिलने को तो मैं कब से तड़प रही थी, मेरे पूर्व जन्म के साथी। तो क्या तुम मेरे साथ विवाह करने को तैयार हो राजकुमारी? अपूर्वा ने सहमति में अपनी गर्दन हिलाई और शर्माकर नजरें झुका ली। तत्पश्चात प्रसन्नजीत और अपूर्वा का विवाह खूब धूमधाम के साथ हुआ। दासी जगदम्बा प्रसन्नजीत को दूल्हे के रूप में देख हक्की पक्की सी सोच रही थी, यह तो वही है जो साधु बनकर गौरी मंदिर में मुझे मेरा भाई बनकर मिला था और फिर अचानक ही मुझसे मिले बिना मंदिर से गायब हो गया था। यह क्या गोरख धंधा है? बहुत दिमाग मारने के बाद भी उसे कुछ समझ में नहीं आया। विवाह के पश्चात प्रसन्नजीत अपूर्वा को साथ ले विदा होकर चौगानपुर से चल पड़ा। कुछ दूर जाने पर, यह क्या, यह रास्ता तो नवलगढ़ की ओर जाता है, आप इधर की ओर क्यों जा रहे हैं प्राणनाथ? क्योंकि तुम अब नवलगढ़ के राजघराने की बहू बन चुकी हो राजकुमारी अपूर्वा। यह आप क्या कह रहे हैं प्राणनाथ? मैं और नवलगढ़ के राजघराने की बहू?
हाँ राजकुमारी, तुम नवलगढ़ के राजघराने की बहू बन चुकी हो। अब मैं तुम्हें उस ढोंगी ऋषि के बारे में बताता हूँ जिसने तुम्हें तुम्हारे पूर्व जन्म की झूठी कहानी सुनाई थी। प्रसन्नजीत ने विस्तार पूर्वक अपूर्वा को जयकाल व महाकाल के षड्यंत्र के बारे में बताया। सारी बात जानकर अपूर्वा हतप्रभ रह गई। ओह, तो उस कपटी ऋषि के चक्कर में आकर मैंने व्यर्थ ही पचास युवकों को मौत के घाट उतरवा दिया। यह तो मैंने घोर पाप किया। अपूर्वा, जो हुआ उसे भूल जाओ और अब नए सिरे से अपनी जिंदगी प्रारंभ करो। प्रसन्नजीत जब अपूर्वा के साथ नवलगढ़ पहुंचा तो उन दोनों को देख राजा अभयजीत की खुशी का कोई और छोर न रहा। प्रसन्नजीत के सकुशल वापस लौटने व विवाह करने की खुशी में नवलगढ़ में पूरे एक माह तक उत्सव मनाए गए। तो यह थी manoj comics की एक मज़ेदार कॉमिक्स। ऐसी ही मज़ेदार कॉमिक्स के लिए बने रहें मेरे साथ और हाँ, मेरे चैनल को लाइक, शेयर और सब्सक्राइब करना ना भूलें। धन्यवाद।